दोस्तों, मैं शुरू करने जा रहा हूं अपनी लाइफ में business की एक अमेजिंग जर्नी। 200 दिन में 200 करोड़ का valuation. जी हाँ, बिल्कुल ठीक सुना आपने। और ये valuation कोई स्टार्टअप फंडिंग वाला valuation नहीं है, ये valuation होने वाला है मेरी कंपनी का, Mettas Overseas Limited. इस 200 दिन की जर्नी का व्लॉग मैं शुरू करूंगा 14 जून को, जो कंप्लीट होगा 31 दिसंबर 2024 को। और हमारी कंपनी की valuation इक्विटी के आधार पर होने वाली है 200 करोड़। अगर आप मेरी जर्नी से कुछ सीखकर अपने business को नेक्स्ट लेवल ले जाना चाहते हैं तो इस video को अभी सेव कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें या पेज को फॉलो कर लें। इस 200 दिन की जर्नी में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से हमने इन्वेस्टर्स को पिच किया और पिच करने के बाद अपनी इक्विटी को डाइल्यूट किया, साथ ही साथ किस तरह से लार्ज नंबर ऑफ कस्टमर तक हम लोग पहुंचेंगे, क्या सेल्स और क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजी रहने वाली है, फैक्ट्री का सेटअप कैसे होगा, ये सब कुछ इस 200 दिन की जर्नी में मैं आपको बताने वाला हूं। 200 दिन में 40 video हम रिलीज करेंगे, क्योंकि ये वो रहस्य है जो बड़ी-बड़ी कंपनीज अपने business में इंप्लीमेंट करती हैं। ये पूरा रहस्य मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं। 200 दिन में 200 करोड़ की valuation की series में मैं डॉक्टर amit maheshwari आपका स्वागत करता हूं। सबसे पहले की हमने फुल फ्लैश प्लानिंग कि फाइनेंस हमारे पास कितना है और कितना फाइनेंस हमें इन्वेस्टर से लेना है। उसके बाद में हमने डिसाइड किया कि हमारे टीम के कुछ लोग सर्च करेंगे बेस्ट प्रॉपर्टीज, जिस प्रॉपर्टी में हम अपना नया प्लांट लगाएंगे। और फाइनली मेरी टीम ने जो प्लांट सिलेक्ट किया वो है ये। ये प्लांट लगभग 800 गज का है, लेकिन डुप्लेक्स स्टाइल में बना के ये 1000 गज से ऊपर का होता है। यहाँ हम लगाएंगे पूरा लेजर कटिंग एंड बेंडिंग का प्लांट। अब हमने बुक की बाकी सारी मशीनरीज, इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट वेंडर से हम लोग मिले और फाइनल की हमने लेजर कटिंग मशीन। फिर काफ़ी सारे वेंडर से मिलने के बाद हमने डिसाइड किया कि लेजर कटिंग मशीन हम अगले 20 से 25 दिन में इंस्टॉल करेंगे। फिर हमने मुलाकात की सभी उन वेंडर्स से जो बेंडिंग मशीन प्रोवाइड करते हैं। बेंडिंग मशीन्स की सारी प्रोविजन को चेक करने के बाद एनर्जी मिशन के साथ हमने किया डील क्लोज और छोटे छोटे वेंडर्स को पेमेंट करने के बाद हमने मशीन का डेमोन्स्ट्रेशन चेक किया। सारी मशीन बुक हो चुकी हैं, जल्दी हमारे प्लांट में होंगी और हमने की इन्वेस्टर मीट। इन्वेस्टर मीट में क्या हुआ ये बताने वाला हूं मैं आपको अपनी अगली video में।
200 दिन में 200 करोड़ के business valuation की video में मैं डॉक्टर amit maheshwari आपका स्वागत करता हूं। इन्वेस्टर मीट में हमने इन्वेस्टर्स को पिच किया अपना business proposal और कंफर्मेशन ली इन्वेस्टमेंट की, और फिर ऑर्डर किया हमने बाकी मशीनरीज का जो आने वाली है डिफरेंट डिफरेंट वेंडर्स से। फिर शुरू कर दिया हमने अपने एग्जिस्टिंग ब्यूटीफुल शोरूम को शिफ्ट करना, क्योंकि हम बनाने जा रहे हैं एक इंडस्ट्रियल एरिया में कंप्लीट सेटअप जहां डिस्प्ले प्लस फैक्ट्री प्रोडक्शन दोनों होगा। आप देख सकते हैं कि सारा सेटअप खाली होने के बाद कैसा लगता है। सारा कंप्लीट डिस्प्ले शोरूम का मटेरियल लेकर हम लोग पहुंचे हमारे नई साइट पर और यहाँ शुरू कर दिया हमने सिविल वर्क और इंटीरियर का वर्क करना। डिस्प्ले सेटअप तैयार करने से पहले हम तैयार करेंगे अपना बैक एंड सेटअप, ताकि हमारी टीम सेल्स वॉल्यूम पर काम करना शुरू करे और प्रोडक्शन की टीम लगातार डिस्प्ले पर काम करती रहे। इसीलिए टीम को डिवाइड किया दो डिफरेंट टास्क पर, एक करेगी बैक एंड की तैयारी और एक करेगी फ्रंट एंड की तैयारी। बैक एंड पर शुरू कर दिया हमने मार्केटिंग का काम, ताकि ज्यादा से लीड जनरेट हो, और हमने जो मशीनरीज बुक की थी उनकी टेस्टिंग वीडियोस हमने कंपनी से मंगवा लिए। बाकी इन्वेस्टर से आने वाली पेमेंट भी रेडी है और उस पेमेंट को हम देंगे हमारे वेंडर्स को और सेटअप को इंस्टॉल करेंगे। लेकिन शाम को हमने फुल किया एंजॉय पार्टी में। अब बाकी बात करेंगे अगली video में।